हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 8th science का चैप्टर नंबर 2, जिसका नाम है Health and Diseases. इसके दो लेक्चर्स मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, जिसमें मैंने आपको काफी सारा इसका एक्सप्लेन कर दिया है। आज हम करेंगे इसका लेक्चर 3। अगर इसके पहले के लेक्चर्स आपने नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर लिंक आएगा, उस पर क्लिक कर लेना। और चैनल पे मैंने मैथ्स के सारे वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो भी आप क्लिक करो, आपको लाइन वाइज 8th standard के मैथमेटिक्स के हर एक क्वेश्चन का detailed explanation practice set wise मिल जाएगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं लेक्चर 3। लेक्चर 2 में हम लोग स्वाइन फ्लू तक पहुंचे थे और ये वाला मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे। ये जो साइन है ये आपने कहीं ना कहीं पे तो देखी होगी। एड्स डे जो होता है, जो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं एवरी ईयर, उसमें सब लोग ये साइन अपने शर्ट के पॉकेट के यहाँ पे लगाते हैं। आपके स्कूल में होता होगा कि नहीं मुझे पता नहीं, बट कॉर्पोरेट लाइफ में, ऑफिसेज में सब लोग करते हैं ये। एड्स, इसका फुल फॉर्म है acquired immuno deficiency syndrome. Acquired immuno deficiency syndrome, ठीक है, ए आई डी एस। ये नाम से ही लोगों को बहुत डर लगता था। 15-20 साल पहले जब ये बीमारी बहुत ही ज्यादा चर्चा में थी, तब ये नाम से डर लगता था, लोगों को शर्म भी आती थी, because ये डिजीज जिस तरह फैलता है ना, वो लोगों को काफी एम्बैरेसिंग लगता था तभी, because इसके बारे में कोई अवेयरनेस नहीं थी। एड्स डे इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है ताकि एड्स के जो विक्टिम्स हैं, जिनको एड्स हुआ है, और उनको लाइफ में, सोसाइटी में कोई एम्बैरेसमेंट सहन न करना पड़े, because ये भी एक बीमारी है। This disease is caused by H I V. H I V का फुल फॉर्म है H human, I immunodeficiency, V virus. In this disease victims suffer from various diseases due to progressive weakening of natural immunity. Natural immunity का मतलब क्या होता है? अब देखो बच्चों, आप लोगों को जब सर्दी होती है, जरूरी नहीं है कि आप कोल्ड के लिए हमेशा मेडिसिन लेते हो। सर्दी होती है तो 3-4 दिन में ठीक हो जाती है। वो कैसे ठीक होती है? आपकी बॉडी के अंदर वो ताकत है फाइट करने के लिए। जो कोल्ड है उसके वायरस जो होते हैं, जो आपको सर्दी दे रहे हैं, या खांसी हो रही है, या बुखार आ रहा है, जो भी है, उससे फाइट करने के लिए। तो बॉडी की जो ताकत है ना अंदर, जिससे वो फाइट करती है ये वायरसेस, डिजीजेस सबसे, उसको नेचुरल इम्यूनिटी बोलते हैं। आपको बोलते हैं ना कि अच्छा खाओ, फ्रूट्स खाओ, वेजिटेबल्स खाओ, ताकि आपकी इम्यूनिटी अच्छी हो जाए। तो इसमें क्या होता है, जब ये वायरस लोगों को अफेक्ट करता है तो वो वायरस ये जो इम्यूनिटी है ना उसको खत्म करते रहता है। धीरे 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 वो इतना वीक कर देगा कि हो सकता है जिस बंदे को एड्स है उसको अगर नॉर्मल सी सर्दी भी हो गई, पॉसिबल है, मैं नहीं बोल रहा हूं ऐसा हो जाएगा, नॉर्मल सी सर्दी भी हो गई तो उसकी बॉडी वो सहन नहीं कर पाएगी, and there is a chance that that person will die. Okay, because immunity उसकी बची ही नहीं है। ये वायरस उतना ज्यादा डेंजरस है।
Diagnosis of AIDS can not be confirmed without test in medical laboratories. ऐसे किसी को देख के नहीं बता सकते कि इसको एड्स हुआ है, इसके स्पेसिफिक टेस्ट होते हैं जो आपको लैब में जाके कराने पड़ते हैं। ELISA test is used for its proper diagnosis. ELISA नाम का एक टेस्ट है, इसका फुल फॉर्म भी है, अभी आप छोड़ दो। ये टेस्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर एड्स का डायग्नोसिस, डायग्नोसिस मतलब पता करना हो तो, ठीक है। Symptoms of AIDS are person specific, ये इसके कोई स्टैंडर्ड सिम्टम्स नहीं है, इसीलिए ये डिजीज इतना ज्यादा डेंजरस है, बिकॉज इसके बारे में जानकारी जो है बहुत कम है, इसके ट्रीटमेंट के बारे में भी जानकारी बहुत कम है। इस डिजीज को मैनेज कर सकते हैं, इसको कंप्लीटली ट्रीट करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। अब तक साइंस में जो रिसर्च हुई है उसके हिसाब से इसका पूरा इलाज नहीं आया, बस ये जिनको हुआ है वो अपना डिजीज मैनेज कर सकते हैं। मैनेज करना मतलब उसके साथ ही जीना, बस मर नहीं जाना उसके कारण। ऐसा नहीं कि आप बेड रिडन हो गए, घर पे ही बैठे रहें, आप मैनेज कर सकते हो नॉर्मल लाइफ, वैसा इसका ट्रीटमेंट है, बट आपको कंटिन्यूअसली इसकी दवाई लेनी पड़ेगी। यहाँ पे ऑलवेज रिमेंबर में देख लीजिए, AIDS does not occur due to touching and sharing the food with HIV infected person और by nursing the HIV patient. ये क्यों दिया है यहाँ पे? बिकॉज जब पहली बार इंडिया में एड्स के बारे में पता चला, इनफैक्ट इंडिया में नहीं बाहर भी ऐसा होने लगा कि जिनको एड्स है उनको कोई फ्रेंड्स नहीं बन रहे, उनके साथ कोई चल भी नहीं रहा, बैठ भी नहीं रहा, खाना शेयर नहीं कर रहे हैं, वो हॉस्पिटल में जा रहे हैं तो नर्सेज उनकी हेल्प नहीं कर रहे हैं, डॉक्टर्स उनकी हेल्प नहीं कर रहे हैं, बिकॉज इतना डर फैला दिया था लोगों ने कि लोग इससे टच करेंगे तो भी उनको हो जाएगा। जैसे कोरोना वायरस और कोविड नाइन्टीन के टाइम कैसे था कि एक जन को कोविड नाइन्टीन हुआ तो पूरी सोसाइटी उनको एकदम अलग कर देती थी, आइसोलेट कर देती थी, बट कोविड नाइन्टीन तो एक रूम में रहने से फैल सकता था, एड्स वैसे नहीं फैलता, फिर भी लोगों के साथ बहुत ही बुरा व्यवहार होता जिनको हुआ था ये बीमारी। इसलिए ये दिया है यहाँ पे कि ये छूने से नहीं फैलता और ये इसको नर्सिंग, इसका नर्स का मतलब इसको हेल्प करो तो भी उससे नहीं फैलता। Our behaviour with H I V infected person must be normal, जैसे रेगुलर लोगों के साथ बिहेव करते हो वैसे ही उनके साथ बिहेव करना है। H I V was first reported in an African species of monkeys. ये बंदरों में पाया गया था, पहले बोल रहे थे कि चिंपांजी में था, लेकिन चिंपैंजी में ये ओरिजिनेट नहीं हुआ था, चिंपैंजीज को मंकीज के थ्रू हुआ था। ठीक है, मंकी और चिंपैंजी अलग होते हैं, चिंपैंजीज एप होते हैं और मंकीज मतलब जो बंदर आपको दिखते हैं, जो जैसे बंदर आप हो वैसा वाला बंदर नहीं है। According to the National AIDS Control Programme, NACO, ये एजेंसी है इंडियन गवर्नमेंट की, and UN AIDS, United Nations वाली, 80-85% HIV infections in India occur through unsafe sexual contacts. अब आगे जाएंगे तो आपको पता चलेगा जो अनसेफ सेक्सुअल प्रैक्टिसेस होती हैं उनके कारण ही एड्स फैलता है। अगर सेफ सेक्सुअल प्रैक्टिसेस हो तो एड्स नहीं फैलता।
ठीक है, ये ऐसा नहीं कि आपको खांसने से फैल गया या फिर किसी को छूने से फैल गया, ये बीमारी ऐसे नहीं फैलती, ये अनसेफ सेक्सुअल प्रैक्टिसेस से ही फैलती है। इन्फेक्शंस थ्रू एनिमल्स, अभी ये अलग इन्फेक्शंस पे आ रहे हैं हम जो एनिमल्स के थ्रू होते हैं। इसके पहले बहुत सारे यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए हैं, ये क्वेश्चंस हम लोग ये एक एक बीमारी करके फिर आएंगे उसके ऊपर, क्योंकि काफी सारे क्वेश्चंस के आंसर आगे यहाँ पे दिए हुए हैं, तो रेपिटेशन हो जाएगा मैं कराऊंगा तो, इसलिए रिपीट ना हो, इसलिए चार क्वेश्चन बाद में सॉल्व करेंगे। ठीक है, बोल टेंशन मत लो, मैं भूलूंगा नहीं। Rabies, this is a viral disease, it occurs due to the bite of the infected dog, rabbit, monkey, cat etcetera. Viral मतलब वायरस से होता है ये डिजीज, ओके। एंड जनरली हम लोगों के यहाँ पे ऐसा ही सुनने में आता है कि इन्फेक्टेड डॉग ने अगर आपको काटा तो उसके थ्रू आपको रेबीज हो सकता है। जनरली मंकी, रैबिट आपको नहीं मिलते सिटीज में, दिल्ली में तो मंकीज भी बहुत है, लेकिन वो काटने के लिए नहीं जाने जाते, और कैट्स भी जनरली ऐसे अटैक नहीं करती। तो आप देखेंगे तो hundred percent of the cases में आपको दिखा कि डॉग्स के थ्रू ही रेबीज हुआ है, बट इनके थ्रू भी होता है, बट इसके केसेस बहुत कम होते हैं। अब इन्फेक्टेड डॉग मतलब क्या है? ये डॉग खुद रेबीज का शिकार हो और उसने आपको काटा तो आपको रेबीज हो सकता है। ठीक है, कोई भी डॉग आपको काटे तो आपको रेबीज होगा ऐसा नहीं है, लेकिन कोई भी डॉग अगर आपको काटे तो डॉग के सर पे लिखा नहीं होता कि भाई मेरे को रेबीज है। ठीक है, तो आपको रेबीज का जो वैक्सीन होता है वो लेना ही पड़ता है। अगर डॉग ने काटा तो घर पे बताने से डरना मत। बहुत जगह ऐसी न्यूज आई है, अभी रिसेंटली उत्तर प्रदेश में एक न्यूज थी कि एक लड़के को डॉग ने काटा और उसने डर के मारे उसकी मम्मी को नहीं बताया कि उसको डॉग ने काटा है, ठीक है, और छुपा के रखी उसने बात, एंड उसको ट्वेल्व थर्टीन डेज के ट्वेंटी डेज के बाद रेबीज हुआ, एंड वो आठ दिन में कि दस दिन में मर गया वो रेबीज से। ठीक है, ही डाइड जस्ट बिकॉज उसने छुपा के रखा। अगर रेबीज का वैक्सीन ले लिया होता तो वो आराम से ठीक हो जाता, उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। ठीक है, तो अगर काटा किसी डॉग ने आपको या कोई एनिमल ने तो आपके घर पे आपको बताना है और रेबीज का वैक्सीन लेना है ताकि आपको ये बीमारी ना हो। बहुत ही सिंपल वैक्सीन है, ऐसा नहीं कि बहुत दर्द होता है। पहले से बोलते थे कि चौदह इंजेक्शन लेने पड़ते हैं, पेट के अंदर देंगे, ये करेंगे, अब बहुत सिंपल हो गया है। ठीक है, virus enters the brain via neurons, सीधा ब्रेन पे अटैक करता है। And hydrophobia is one of the important symptom of this disease. Hydrophobia मतलब पानी का डर, एवर्जन टू वाटर, बंदा पानी पी भी नहीं सकता, देख के ही डरता है। ठीक है, आप जस्ट इमेजिन करें कि आपको पानी देख कर ही डर लग रहा है, एवर्स कर रहे हैं उसको देख के दूर जा रहे हैं, तो आप जिंदा कैसे रहेंगे? नहीं रहेंगे। और ये एक अकेला सिम्टम नहीं है, इसके बहुत सारे दूसरे सिम्टम्स हैं, सॉलिंग में इश्यूज होना, काफी काफी प्रॉब्लम्स होते हैं। In this case the victim, victim नहीं, victim shows extreme fear for water, fear of water होना चाहिए। Rabies is a fatal disease, fatal मतलब लोग मर सकते हैं इससे, और मरते हैं। हर साल हजारों लोग इंडिया में रेबीज से मरते हैं।
सच बोल रहा हूं, हजारों में। However, fatality can be prevented by timely vaccination. अगर वैक्सीन ले लिया, उसने काटा आपको, उसके कुछ ही टाइम में, उसका एक टाइम डिफाइंड होता है, उसमें आपने वैक्सीन ले लिया तो आप बच जाएंगे। सिम्टम्स जो होते हैं ये वायरस के, they start to appear within 90 to 175 days of a dog bite. ठीक है, 90 डेज से 175 डेज का रेंज है। मैंने जो यूपी वाला केस न्यूज में पढ़ा था उसमें लिखा था कि बहुत ही जल्दी उसको हो गया था, यानी died also within a month. Okay, तो ये आप रेबीज से जरा बच के रहना, बिकॉज हमारे यहाँ स्ट्रे डॉग्स काफी है। इसका मतलब ये नहीं कि रेबीज को भगाने के लिए आप सारे स्ट्रे डॉग्स को मार दो, ऐसा नहीं करना है, वो भी लाइफ है, ठीक है, तो मारना नहीं है। बट अगर आपको किसी ने काट लिया तो आपको ध्यान रखना है कि आपको रेबीज का वैक्सीन लेना है। ओके, रेबीज के यहाँ पे सिम्टम्स दिए हुए हैं। 2 से 12 वीक्स तक बुखार आता है, एग्जैजरेशंस इन बिहेवियर, बहुत ही एक्सट्रीम बिहेवियर हो जाता है, एंड हाइड्रोफोबिया, फोबिया का मतलब डर, हाइड्रो का मतलब वाटर, पानी से डर लगना, ठीक है, तो ये इससे होता है। अब आते हैं हम ये चार क्वेश्चंस पे। Which measures are taken at your home to control the rats? चूहे का प्रॉब्लम इंडिया में ऑलमोस्ट हर एक एरिया में है। आप विलेजेस बोल लो, सिटीज बोल लो, अर्बन एरियाज बोल लो, बिल्डिंग्स बोल लो, हर जगह रैट्स का प्रॉब्लम है। इसको कंट्रोल कैसे किया जाता है? एक तो इनके लिए मारने की दवाई रखते हैं, सेकंड क्लीनलीनेस मेंटेन करते हैं ताकि रैट्स को खाना ही ना मिले। आपके घर में भी आप क्लीन रखते हैं सब चीज़ें, प्लस हर जगह हर होल विंडोज़ के बीच में जो जगह है उनको सील किया जाता है ताकि रैट्स आपके घर में न घुस जाए, ठीक है। तो ये सारे मेजर्स लिए जाते हैं ताकि रैट्स ना आ जाएं। और अगर आ गए तो उनके लिए केज लगाया जाता है, पिंजरा, आपने देखा होगा रैट का केज, या फिर रैट को मारने की दवाई लगाई जाती है, ठीक है। आजकल एक नए स्टिकर ट्रैप्स आते हैं, ऐसे एकदम स्टिकर होता है जिसपे गम लगा होता है और रैट इसके ऊपर चल के आता है और चिपक जाता है, फिर वो जा नहीं पाता। बट ये बहुत ही दर्दनाक मौत होती है रैट के लिए, बिकॉज फिर आप ये स्टिकर के साथ उसको फेंक देते हैं और वो उस पर ही चिपका चिपका मर जाता है, ठीक है। तो ये अलग-अलग तरीके हैं जिससे रैट्स को कंट्रोल किया जाता है। अब ये रैट्स को क्यों कंट्रोल करना है, वो क्या कर रहे हैं? रैट्स के थ्रू बहुत सारी बीमारियां आपके घर में फैल सकती है। रैट्स के थ्रू पहले एक डिजीज होता था जिसका नाम था प्लेग। प्लेग से हजारों लाखों लोग मरे हैं इंडिया में पहले, ठीक है। आज भी उससे प्लेग हो सकता है। अभी प्लेग ऑलमोस्ट एलिमिनेट हो गया है, ऐसे सुनने में नहीं आता कि हो रहा है, बट पॉसिबिलिटी तो है। Second, why is it necessary to care about health of domestic dogs, cats and birds? क्यों केयर करना चाहिए? बिकॉज अगर आप इनका ध्यान नहीं रखोगे तो इनको बीमारियां होंगी, और अगर इनको बीमारियां होंगी तो उनसे बीमारियां आप तक पहुंच सकती है।
ओके, बहुत सारे डिजीजेस ऐसे फैले हैं जो एनिमल्स से ह्यूमंस में आए हैं। अगर डॉग आपको काट ले तो उससे आपको रेबीज हो सकता है, कैट से भी हो सकता है। बर्ड्स में जो पिजन उड़ रहे हैं, पिजन से तो इतनी सारी बीमारियाँ होती हैं, ठीक है। उनको तो एक्चुअली पता नहीं उसको स्टॉप कैसे करें, बट पिजन से तो साठ सत्तर टाइप के तो वायरसेस बैक्टीरिया वो लेके घूमते हैं। अगर पिजन शिट करे तो हमारे यहाँ बोलते हैं अरे लक्की है, कोई लक्की नहीं है भाई, बहुत डेंजर है पिजन शिट में। कितने लोगों को ब्रीदिंग इश्यूज होते हैं, लंग्स खराब हो जाती हैं, एस्मा अटैक्स होते हैं। थर्ड वाला, is there any relation between pigeon, stray animals and human health? Hundred percent there is relation. Pigeon से भी डिजीजेस फैलते हैं, इनका जो वेस्ट होता है, जो पिजन शिट होता है, उससे काफी लोगों को लंग्स में इशू होते हैं। और आपने देखा होगा हमारे यहाँ बिल्डिंग्स में, घरों में, सब जगह पिजन्स का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है सिटीज में। ब्राउन कलर के जो पिजन्स होते हैं, ब्राउन या ब्लूइश टाइप के जो होते हैं, वो पिजन्स है। स्ट्रे एनिमल्स मतलब डॉग्स, कैट्स जो रास्ते पे घूम रहे हैं, उनके थ्रू आपको बीमारियाँ हो सकती है, डॉग से आपको रेबीज हो सकता है। तो ह्यूमन हेल्थ पे इसका काफी बड़ा असर हो सकता है। What are the effects of rats, cockroaches on human health? Rats का तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, प्लेग हो सकता है। कॉकरोच जो है वो भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, इंडिया में ही नहीं, बाकी सारे बड़े-बड़े वर्ल्ड के कंट्रीज जो हैं, यूएस, यूके, सब जगह कॉकरोच का काफी प्रॉब्लम है। ये कॉकरोच आपको देखकर हार्मलेस लगते हैं, ठीक है, काफी लोग तो देख के ही बहुत डर जाते हैं, जो अच्छी चीज है बिकॉज ये बहुत ज्यादा गंदा कर देते हैं सब कुछ, ठीक है। बट कॉकरोच आपको देख के ऐसा लगेगा अरे काटता तो है नहीं तो इससे होगा क्या, बट ये आपके खाने पे बैठता है और इसके बॉडी पे, इसके स्किन पे जो डिजीजेज हैं या जो दूसरे वायरसेस, बैक्टीरिया जो भी है, वो आपके खाने पे लगते हैं और उसके थ्रू जब आप वो खाना खाते हैं आपको बीमारियां होती है। बहुत सारी एलर्जीज जो है वो कॉकरोचेस के थ्रू होती है, ठीक है। तो कॉकरोच भी घर में नहीं होना चाहिए, उसको भी आपको क्लीन रखकर खाना सब एकदम कवर करके, जो सील खाली खाली गैप्स दिखते हैं उनको भर कर सीमेंट से, ताकि कॉकरोच अंदर ना आ सके, ठीक है। तो ये हो गए ये चारों क्वेश्चन के जवाब। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Can you tell why the animal cages and the living places should not be near the kitchen? Animal cages and their living places, kitchen में हमारा खाना होता है, हमारे खाने में अगर एनिमल में से कुछ चला गया, ठीक है, तो वो हमको भी बीमार कर सकता है। हमारे यहाँ इंडिया में जिस तरह एनिमल को स्टोर किया जाता है ना, जो एनिमल्स हम खाते हैं, आप अगर कोई चिकन शॉप में जाइए और आप देखिए कि वो हेन को, वो चिकन को कैसे स्टोर करते हैं, उसका केज कितना ज़्यादा गंदा होता है, जिस तरह उनको खिलाया जाता है, रखा जाता है छोटी सी जगह में, बहुत सारी बीमारियाँ फैलने का चांस होता है। लेकिन इसके लिए कोई रूल्स नहीं है बिकॉज ये ऐसे ही चला आ रहा है सालों से और ऐसे ही चल रहा है, ठीक है। इनको क्लीनलीनेस मेंटेन नहीं कर पाते बिकॉज हो सकता है पैसे नहीं है, हो सकता है टाइम नहीं है। तो एनिमल केजेस को लिविंग प्लेसेस के लिए नहीं या किचन के नीचे, किचन के नज़दीक नहीं होना चाहिए बिकॉज हमारे में बीमारी फैल सकती है हमारे खाने में।
Depending upon which symptoms rabies can be identified. पीछे इसके तीन सिम्टम्स दिए हुए हैं, मैंने आपको अभी बताया। ये रहा, ये इसके सिम्टम्स हैं, exaggerations in behaviour, fever for two to twelve weeks, hydrophobia, पानी से डर लगना, ठीक है। अब आते हैं नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस पे। ये हमने देखा था, अलग टाइप का डिजीज है, ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन फैलते नहीं है, ठीक है। Diseases which do not occur through infections and body contacts are called as non-infectious diseases. Such diseases arise in human body itself due to certain reasons. अभी एड्स जो है, एड्स क्यों इन्फेक्शियस डिजीज में था? बिकॉज मैंने तो बोला था एड्स छूने से नहीं फैलता। यहाँ पे देखो बॉडी कॉन्टैक्ट्स, एड्स छूने से नहीं फैलता, बट एड्स सेक्सुअल रिलेशन से फैलता है। अगर एक पर्सन को, अ, एड्स है, अगर उसके साथ किसी और पर्सन ने सेक्सुअल रिलेशंस मेंटेन किए तो दूसरे पर्सन को भी एड्स हो सकता है। तो वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन फैलता है, छूने से नहीं फैलता, उसके साथ खाना खाने से नहीं फैलता, उसकी हेल्प करने से नहीं फैलता, बट उसके साथ सेक्सुअल रिलेशंस मेंटेन करने से फैलता है। इसलिए एड्स इन्फेक्शियस डिजीज है। नॉन इन्फेक्शियस मतलब वो छूने से नहीं फैलता, बॉडी कॉन्टैक्ट से नहीं फैलता, ठीक है, और आपको उसके साथ सेक्सुअल रिलेशंस में भी वो नहीं फैलता। Such diseases arise in human body itself due to certain reasons. अभी इसके रीजंस क्या है वो हम देखेंगे आगे। पहला है कैंसर। कैंसर आजकल सब जगह आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी के थ्रू सुनने में मिला होगा, बिकॉज ये इतना ज्यादा फैल गया है, इतने ज्यादा लोगों को हो रहा है। अभी हमारे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे टेस्ट भी आ गए कि हम डिटेक्ट कर पाते हैं कैंसर है कि नहीं। पहले तो पता ही नहीं चलता था, आदमी को कैंसर हो जाता और मर जाता था, ऐसा लगता था अरे इसको तो बुखार है इसलिए मर गया, बट एक्चुअल रीजन उसका कैंसर होता था, आइडेंटिफाई ही नहीं होता था। बट आजकल आइडेंटिफाई हो जाता है because modern diagnostics and treatment चालू है। डायग्नोस्टिक मतलब आइडेंटिफाई करना है, इन्वेस्टिगेट करके पता करना कि भाई इसको हुआ क्या है। तो कौन सी ऐसी टेक्निक्स है? Various techniques like CT scan, ये मशीन आती है बड़ी जिसके अंदर आपका स्कैन होता है, MRI scan, mammography, biopsy are used in diagnosis of cancer. ये बायोप्सी क्या होती है पता है क्या? आपको जहां पे भी कैंसर है उधर से छोटा सा टुकड़ा निकाला जाता है और वो छोटा सा टुकड़ा लैब में भेजा जाता है जहां पे वो टेस्ट होता है और पता चलता है कि कैंसर है कि नहीं। In case of treatment along with conventional methods like chemotherapy, सुना है कहीं पे कीमोथेरेपी में आपके बॉडी में ऐसे मेडिसिन इंजेक्ट किए जाते हैं जिनसे कैंसर को भगाया जा सके। बट कीमोथेरेपी के साथ जब आप कीमोथेरेपी लेते हैं तो कैंसर के जो सेल्स हैं वो तो खराब होते हैं, उनको हटाया जाता है, लेकिन अच्छे सेल्स भी खराब होते हैं, तो इसका साइड इफेक्ट काफी हाई होता है, बिकॉज अंदर जाके दवा चूज नहीं कर सकता कि किस सेल को खराब करना, किस सेल को रहने देना, वो सारे सेल्स वहां पे खत्म करता जाता है वो एरिया में। रेडिएशन थेरेपी, रेडिएशन थेरेपी में रेडिएशन यूज किया जाता है आपके बॉडी पार्ट पे जहां पे भी कैंसर है और उसको भगाया जाता है। सर्जरी, आपके ऊपर सर्जरी करके आपका बॉडी पार्ट खोल के अंदर से वो कैंसर वाला पार्ट निकाला जाता है। Modern techniques like robotic and laparoscopic surgery are also followed. ये रोबोटिक आर्म यूज किए जाते हैं, लैप्रोस्कोपी में कैमरा डाला जाता है और अंदर सर्जरी की जाती है, ठीक है। तो ये सारे ट्रीटमेंट्स पॉसिबल है।
अब कैंसर पे आते हैं। Uncontrolled and abnormal cell growth is called as cancer. अब ये क्या होता है इसका मतलब? देखो बच्चों, आपके बॉडी में लाखों करोड़ों सेल्स हैं, ठीक है। सेल्स, सेल्स के बारे में पढ़ा है आपने ऑलरेडी। ये जो सेल होते हैं ये कंटिन्यूअसली नए नए बनते जाते हैं, जूने सेल डिस्ट्रॉय होते हैं, नए बनते हैं रेगुलर में। आपको कैंसर नहीं है, ठीक है, फिर भी नए नए सेल बनते हैं, पुराने सेल जो खराब हो गए हैं वो खत्म होते जाते हैं, ठीक है। इसका प्रोसेस है, ऐसा नहीं कि रैंडमली मन में आया चलो पांच करोड़ सेल बना दो, नहीं, जरूरत होती है तो बॉडी सिग्नल देता है, उसके हिसाब से सेल बनते हैं, उसकी जरूरत खत्म हो गई तो उसके हिसाब से वो सेल खत्म हो जाते हैं। बट जिसको कैंसर होता है ना, उसमें ये जरूरत का फंडा निकल जाता है, उसमें कोई कंट्रोल ही नहीं है ब्रेन का, ठीक है, आपके बॉडी का कोई कंट्रोल ही नहीं है। Uncontrolled and abnormal cell growth होती है, कोई उस पर रोक ही नहीं है, तो इतना इतना बढ़ते जाता है कि वो ऑर्गन के यहाँ पे आपको हो सकता है ट्यूमर हो जाए, ठीक है, वहां पे लंप बन जाए, वो पॉसिबल है। बट कैंसर के जो चीजें हैं uncontrolled and abnormal cell growth तो हर एक बॉडी में होती है, लेकिन वो कंट्रोल्ड होती है, अन नहीं कंट्रोल्ड। अगर ये कंट्रोल चला गया, ऐसा नहीं कि आप दिमाग से कंट्रोल कर सकते हैं, अरे एकदम कंट्रोल करके दिमाग आंख बंद करके ताकत लगा के बोलेंगे कि अरे नहीं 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 प्रोड्यूस होने दूंगा, आप ऐसे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं सेल्स को। ओके, ग्रुप और lump of cancerous cells is called as malignant tumour. ये मैलिग्नेंट ट्यूमर का मतलब आप सर्च करके मुझे कमेंट्स में बताएंगे। हर बच्चे को सर्च करना है, नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा मैं क्या होता है। Cancer can occur in various organs like lungs, mouth, tongue, stomach, breast, uterus, skin and tissues like blood. हर जगह ऑलमोस्ट हो सकता है भाई, ये बहुत ही डेंजरस है। अब रीजंस क्या है? रीजंस ऐसा नहीं कि खाली टोबैको खाने से ही कैंसर हो जाएगा, बट अगर टोबैको खाते हैं लोग, तंबाकू खाते हैं, तो कैंसर होने का चांस ज्यादा है। गुटखा खाते हैं तो भी बहुत ज्यादा है। ऐसा नहीं कि गुटखा नहीं खाते तो कैंसर नहीं हो सकता, नहीं खाते हैं ये कुछ भी नहीं करते तो भी कैंसर हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, ठीक है, क्योंकि ये तो कंट्रोल चला गया आपकी बॉडी में से तब होता है कैंसर। तो लेकिन टोबैको खाओगे, तंबाकू खाओगे तो होने का चांस ज्यादा हो जाता है। गुटखा, smoking, alcohol, lack of fibre content, अगर आप फ्रूट्स एंड लीफी वेजिटेबल ज्यादा नहीं खाते तो भी, excessive consumption of junk food, थोड़ा बहुत खाओ तो टेंशन नहीं है, ऐसे डरना मत और ये पिज्जा बंद करना पड़ेगा कैंसर हो जाएगा, बट आप कंटिन्यूसली सिर्फ पिज्जा, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक यही कर रहे हो तो चांस है कि आपकी बॉडी का जो कंट्रोल है वो चला जाए, ठीक है, चांस है। Are some of the many possible reasons. Heredity may also be a reason. आपको आपके पेरेंट्स से या फिर आपके दादा दादी से या किसी से ये हेरिडिटी में, आपके जेनेटिक्स में, आपकी बॉडी में पहले से आया, आप जब पैदा हुए तब से, ठीक है, उसको हेरिडिटी बोलते हैं।
Symptoms, chronic cough, hoarse voice, difficulty in swallowing. ये अलग-अलग कैंसर पे डिपेंड करता है कि उसके सिम्टम्स क्या होंगे, क्योंकि हजारों टाइप के कैंसर है, हजारों नहीं बट काफी टाइप्स के। कंटिन्यूसली खांसी है, आवाज एकदम बैठ गई है, स्वॉलो करने में डिफिकल्टी हो रही है, खाना अंदर निकलने में, इनक्योरेबल स्कार एंड इन्फ्लेमेशन, कहीं पे कुछ लगा है या फिर कुछ ऐसे बॉडी पे निशान है जो जा ही नहीं रहा। लम्प्स इन ब्रेस्ट, ये ब्रेस्ट कैंसर की बहुत ही मेन साइन है। अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस, बहुत ज्यादा वेट लॉस हो रहा है और उसका कोई कारण नहीं है, आप खा भी रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन वेट लॉस होते जा रहा है। ओके, इसमें ऑलवेज रिमेंबर में क्या दिया है, control diet helps to prevent some types of cancer, some types, ठीक है। फिजिकल एक्सरसाइज करना चाहिए, मॉडर्न ट्रीटमेंट अगर आपने लिया तो आपका कैंसर क्योर हो सकता है। मॉडर्न ट्रीटमेंट मतलब कीमोथेरेपी, रेडिएशन थेरेपी, सर्जरी, ये मॉडर्न डिजीज है, ठीक है। कैंसर मॉडर्न डिजीज है तो उसको ट्रीट करने के लिए मॉडर्न ट्रीटमेंट भी चाहिए। Okay, avoid addictions like tobacco chewing and smoking etcetera, इनसे कैंसर होने का चांस ज्यादा है। देखो कैंसर अगर माउथ का हुआ तो ऐसा दिखता है, बहुत ही डेंजरस है और इसमें मरने का चांस बहुत ज्यादा होता है। Discuss the control of cancer and prepare poster for the displaying in classroom. ये आप खुद से कर सकते हैं, कैसे प्रिवेंट किया जा सके, कंट्रोल कैसे किया जा सके, यहाँ पे उसके रीजंस दिए गए हैं, यहाँ पे कुछ चीजें दी गई है, उसके हिसाब से आप बना सकते हैं। Can you tell, do you remember any person drinking the sugar free tea और अवॉइडिंग कंजम्पशन ऑफ स्वीट्स? मीठा नहीं खाते कितने लोग? What may be the possible reason for this? मीठा नहीं खाते बिकॉज उनकी शुगर बढ़ जाती है, ठीक है। जिनको शुगर का इश्यूज होता है बॉडी में उनको लाइफ में बहुत प्रॉब्लम होती है, इसीलिए वो ये नहीं खाते, स्वीट्स नहीं खाते और चाय में शुगर नहीं डालते, उसकी जगह पे एक दूसरा शुगर फ्री गोली आती है छोटी सी, ठीक है, वो डालते हैं। ये भी शुगर फ्री गोलियां भी बहुत डेंजरस हो गई है, ठीक है, आप उसके बारे में पढ़ सकते हैं या फिर जिसको डायबिटीज है आपके यहाँ पे वो आपको इसके बारे में बता सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने डिस्कस कर लिया। अब आते हैं नेक्स्ट वाले पे। नेक्स्ट है डायबिटीज। इंडिया में सब लोग इसको डायबिटीज बोलते हैं, डायबिटीज भी सही है, ठीक है। The hormone insulin produced in pancreas controls the level of sugar glucose in blood. यार अपनी जो ह्यूमन बॉडी है ना वो जादू है, इसमें हर चीज का एकदम एक फंक्शन होता है, कुछ भी टाइम पास के लिए नहीं है बॉडी में। ऑलमोस्ट हर चीज जो बॉडी में प्रोड्यूस हो रही है उसका कोई रीजन होता है, कोई वो प्रोड्यूस कर रहा होता है और प्रॉपर सिग्नल दिया जाता है तभी वो प्रोड्यूस होता है। ऐसे एक हार्मोन है इंसुलिन, जो कहां प्रोड्यूस होता है? पैनक्रियाज में। और ये क्या करता है? ये ऐसे ही टाइम पास करके बैठ के झूले ऊपर नहीं बैठा हुआ है, ये कंट्रोल करता है level of sugar glucose in blood. अगर insulin is secreted in low quantity, अगर इंसुलिन कम बन रहा है पैनक्रियाज में तो क्या होगा? जो ग्लूकोज लेवल है, शुगर ग्लूकोज लेवल, वो कंट्रोल नहीं होगा, it can not be control, वो बढ़ता जाएगा एंड ये डिसऑर्डर को बोलते हैं डायबिटीज।
ठीक है, इंसुलिन जो है वो कहां प्रोड्यूस होता है? पैनक्रियास में। ये क्या करता है? इंसुलिन का कामकाज क्या है? वो sugar level, glucose level control करता है ब्लड में। लेकिन अगर इंसुलिन कम बन रहा है, सीक्रेट हो रहा है लो क्वांटिटी में, कम बन रहा है, अगर वो कम बना तो ये काम कौन करेगा? कोई और तो कर नहीं सकता, सिर्फ यही कर सकता है ये वाला काम। और अगर ये कम बन रहा है तो आपको एक डिसऑर्डर होता है जिसको बोलते हैं डायबिटीज। सिम्टम्स क्या है इसके? फ्रीक्वेंट यूरिनेशन एट नाइट, आपको बार बार वॉशरूम जाना पड़ रहा है रात को नींद में। इंक्रीज्ड ओबेसिटी, बहुत ज्यादा वेट बढ़ रहा है या फिर बहुत ज्यादा वेट लॉस हो रहा है। रीजंस क्या है इसके? हेरिडिटी, आपको आपके पेरेंट से मिला है, आपको आपके दादा दादी से हो सकता है मिला है। हेरिडिटी का मतलब क्या होता है? देखो काफी टाइम ऐसे होता है ना कि आप, काफी लोग आपको देख के बोलते हैं अरे आप तो आपके मम्मी जैसे दिख रहे हैं, कोई बोलेगा नहीं आपकी नाक आपके पापा जैसी है। तो ये जो फीचर्स आपको आपके पेरेंट्स से मिलते हैं ना उसको हेरिडिटी बोलते हैं। तो हेरिडिटी में सिर्फ आपको सेम नाक सेम कान ऐसा नहीं है, कुछ बीमारियां भी आपको हेरिडिटी में मिलती है, ठीक है, तो उसको हेरिडिटरी डिजीजेस बोलते हैं। तो डायबिटीज हेरिडिटी से हो सकता है, ओबेसिटी से हो सकता है, लैक ऑफ फिजिकल एक्सरसाइज से भी हो सकता है। इसलिए बोला जाता है एक्सरसाइज करना चाहिए। एक्सरसाइज मतलब जिम में जाके डंबल उठाओ और सब वेट उठाओ, ऐसा नहीं है। एक्सरसाइज मतलब वॉक भी होता है, एक ब्रिस्क वॉक करो उसको भी एक्सरसाइज कहा जाता है। मेंटल स्ट्रेस, बहुत ज्यादा स्ट्रेस है लाइफ में, उससे भी डायबिटीज हो सकता है, क्योंकि ये सारी चीजें पैनक्रियास को अफेक्ट करती हैं। तो ये पैनक्रियास हार्मोन बनाना बंद कर देगा इंसुलिन, तो प्रॉब्लम हो जाएगा। प्रिवेंटिव मेजर्स क्या है, रोका कैसे जा सकता है? फॉलोइंग अ प्रॉपर डाइट, सही खाना खाओ, मेडिसिन लो, एक्सरसाइज करो, डॉक्टर के सुपरविजन में, डॉक्टर से हमेशा कंसल्ट करते रहो, इससे डायबिटीज कंट्रोल में रह सकता है और आप आराम से नॉर्मली आपकी जिंदगी जी सकते हैं। ठीक है, शुगर कम खाना है, डाइट प्रॉपर फॉलो करना है। ऐसा नहीं है कि आप एकदम बेड रिडन हो जाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे लाइफ में, कर पाएंगे, लेकिन आपको प्रॉपर मेजर्स लेने हैं उसके। आया समझ में डायबिटीज क्या होता है? आगे बढ़ते हैं। Do you know में देख लो, India has largest number of diabetes patients in the world. पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा डायबिटीज पेशेंट है, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा लोग भी हमारे पास हैं। But at present approximately 7 crore diabetes patients are present in the country. 7 crore लोगों को डायबिटीज है। समझ में आ रहा है? ये इतना ज्यादा है ना, बड़ा नंबर। आप सोचो यूके जो कंट्री है इंग्लैंड वाली, उसमें इतने टोटल लोग नहीं है जितने लोगों को हमारे यहाँ डायबिटीज है, उतने टोटल लोग नहीं है कंट्री में। ऑस्ट्रेलिया में भी इतने लोग नहीं है, कनाडा में भी इतने लोग नहीं है। यहाँ पे टोटल पॉपुलेशन जो है उससे ज्यादा लोगों को तो हमारे यहाँ डायबिटीज है। ये इतना बड़ा प्रॉब्लम बन गया है इंडिया के लिए। ओके, नेक्स्ट आते हैं हार्ट डिजीजेस पे। Efficiency of the heart decreases due to decreased blood supply and thereby oxygen and nutrient supply to the heart muscles. ये हार्ट का काम क्या है? हार्ट का काम है टोटल बॉडी में ब्लड सप्लाई रेगुलेट करना। बट अगर वो ब्लड सप्लाई ठीक से रेगुलेट नहीं कर पाया, एफिशिएंट नहीं है उसमें, उसको वो काम करने में दिक्कत हो रही है, तो क्या होगा? वो ठीक से ब्लड सप्लाई नहीं कर पाएगा। और अगर वो ठीक से नहीं कर पाएगा, उसका मतलब जो ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स आपके सारे बॉडी में जा रहे हैं वहां से हार्ट मसल्स में, वो वहां पे नहीं जा पाएंगे। Due to this heart has to perform more work that leads to stress on it. तो उसको और ज्यादा काम करना पड़ता है। जैसे पहले पॉसिबल था कि वो 10 बीट में ये काम कर रहा हो, आपका हार्ट बीट करता है ना, लेकिन ये एफिशिएंसी कम हो गई तो उसको अभी 10 के जगह पे 15 बीट्स लग रहे हैं काम करने के लिए, तो उसका काम बहुत बढ़ गया। हो सकता है 15 नहीं और 30 बीट्स लगने लगे। ठीक है, जो काम 10 में हो रहा था अब उसके लिए 30 बीट्स लग रहे हैं, तो ये तो एफिशिएंट नहीं है ना, तो इससे हार्ट को प्रॉब्लम हो सकता है। ये एक ऐसी रैंडम एग्जाम्पल दिया है मैंने, ऐसा नहीं है कि 10 और 15 आप जाके लिख के अरे योगेश सर ने बोला 10 बीट थे अभी 30 हो गए तो हार्ट का प्रॉब्लम, ऐसा नहीं है भाई। बट एफिशिएंसी नहीं है, जो काम पहले जो जितने में हो रहा था अभी उतने में नहीं हो रहा, तो हार्ट को ज्यादा काम करना पड़ता है और ज्यादा काम करने से उस पर स्ट्रेस आता है। This may cause heart attack. ठीक है, हार्ट अटैक मतलब हार्ट बंद कर देता है काम करना। If someone has heart attack, immediate consultation of doctor and treatment is necessary, नहीं तो वो पर्सन मर सकता है। तुरंत एम्बुलेंस बुला के उसको हॉस्पिटल ले जाना चाहिए और डॉक्टर के पास उसको ले जाना चाहिए और डॉक्टर जो बोले वो करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे ऑलवेज रिमेंबर में क्या दिया है, अच्छा ये हार्ट डिजीज से रिलेटेड नहीं है तो पहले ये कर लेते हैं। One should not ignore these symptoms. कौन से सिम्टम्स? सीवियर चेस्ट पेन्स, आपको छाती में दर्द हो रहा है, पेन्स इन शोल्डर, नेक या आर्म्स में पेन हो रहा है, हाथ में क्रैम्प्स आ रहे हैं, अनईजीनेस लग रहा है, एकदम ऐसे समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है, ट्रेमर्स फील हो रहे हैं बॉडी में, धक्के जैसे जो फील होते हैं, तो ये इग्नोर नहीं करना चाहिए और डॉक्टर के पास जाना चाहिए। रीजंस क्या है हार्ट अटैक के? स्मोकिंग, अल्कोहल, डायबिटीज होगा ऑलरेडी, तो हाइपरटेंशन मतलब ब्लड प्रेशर जिसका हाई होगा, obesity, lack of physical exercise, कोई एक्सरसाइज ही नहीं करता बिल्कुल, एक ही जगह बैठा रहता है, हेरिडिटी, हेरिडिटी से भी हार्ट अटैक हो सकते हैं। आप में कुछ प्रॉब्लम है जो आपके पेरेंट्स या आपके ग्रैंड पेरेंट्स से आपको मिली है। मेंटल स्ट्रेस, टेंशन लेना बहुत ज़्यादा, एंगर, गुस्सा आना, एंग्जाइटी होना, बेचैनी होना, ये सबसे भी हार्ट अटैक हो सकता है। ठीक है, अभी ऑलवेज रिमेंबर में क्या दिया है? Each disease has specific scientific reason. फालतू में नहीं होता, अगर कुछ नया है तो हमको नहीं पता चलता, लेकिन जैसे उसके ऊपर रिसर्च होती है हमको पता चलता है कि रीजन क्या है ये डिजीज होने का। Diseases do not occur due to divine curse और हेटिंग बाय एनीवन। किसी के नफरत करने से या किसी के श्राप देने से, किसी के जादू टोना करने से आपको डिजीजेस नहीं होते। They can be cured by proper medical treatment. ठीक है, और ये तांत्रिक के पास जाना या बाबा के पास जाना तो उससे ठीक नहीं होने वाला ये। मैजिक परफॉर्म करना नहीं, आपको डॉक्टर के पास जाना है, उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना है। ओके, अब हार्ट डिजीजेस के यहाँ पे ट्रीटमेंट्स दिए हुए हैं। ट्रीटमेंट्स कैसे हैं ये, अब अगर आपको इस पर कितनी डिटेल है देख लेते हैं एक बार। इस पर बहुत ज़्यादा डिटेल दी नहीं गई है, नहीं तो मैं आपको हर एक चीज़ डिटेल में एक्सप्लेन करता, लेकिन लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि क्या-क्या है ये बेसिक तरीके से। ओपन हार्ट सर्जरी मतलब हार्ट खोल के सर्जरी की जाती है, ठीक है, बहुत ही डेंजरस है। Installation of pacemaker, pacemaker एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है जो डिवाइस आपके बॉडी में इंसर्ट किया जाता है ताकि हार्ट आपका सही तरीके से बीट करे। इंस्टॉलेशन ऑफ स्टेंट्स, स्टेंट्स एक पाइप जैसी चीजें हैं जो अगर आपके वेसल्स में इशू है हार्ट के तो स्टेंट्स डाल के वो ठीक किया जा सकता है। हार्ट ट्रांसप्लांट, किसी और का हार्ट आप में ट्रांसप्लांट हो जाए, अगेन बहुत डिफिकल्ट है। एंजियोप्लास्टी, ये बहुत ही रेगुलर प्रोसीजर है जो एकदम इजीली आजकल हो जाता है, ईजीएस्ट वन। बाईपास सर्जरी, ये भी आजकल बहुत ही इजीली हो जाता है कि अगर कोई ब्लड वेसल है जहां से ब्लड जा रहा है और वहां पे क्लॉग हो गया, वहां पे कुछ जम गया है और क्लॉग हो गया और यहां से ब्लड जाना बंद हो गया है, तो क्या करते हैं, इसको बाईपास करके ऐसे एक दूसरा रास्ता बना देते हैं, उसको बाईपास सर्जरी बोलते हैं, ठीक है। तो ये सारे जो ट्रीटमेंट्स हैं ये हार्ट डिजीज के लिए एप्लीकेबल है। First aid for heart disease क्या करना चाहिए? फर्स्ट एड मतलब पहले ही फर्स्ट रिएक्शन आपका क्या होना चाहिए किसी को हार्ट का प्रॉब्लम हुआ तो कॉल 108 फॉर एम्बुलेंस, सीधा हीरो बनने का नहीं ज्यादा। एक दूसरा प्रोसीजर है जो आप कर सकते हैं, लेकिन अगर वो प्रोसीजर आपको नहीं आता तो आपको सीधा एम्बुलेंस ही बुलाना है। प्रोसीजर कर रहे हो तो भी एम्बुलेंस बुलाना है। Check the consciousness of the patient by shaking the shoulders, उसको हिला के देखो कि उसमें वो है कि नहीं, क्या बोलते हैं, होश में है कि नहीं वो। Keep the patient lying on the back in horizontal position on hard surface, उसको ऐसे ही खड़ा मत करो, ठीक है, नहीं तो उसको और प्रॉब्लम हो सकता है, उसको लिटा दो। And perform compression only life support, COLS। इसके बारे में यूट्यूब पे सर्च करो, कंप्रेशन ओनली लाइफ सपोर्ट। ये स्किल सब लोगों को आनी चाहिए। इंडिया में हार्ट डिजीज बहुत फैल रहा है और अगर ये स्किल आती हो तो काफी जानें बच सकती है। यूट्यूब पे आपको काफी जगह दिखाया भी जाएगा कि इससे किसी की जान बच गई है। In this, press the center of thorax for at least 30 times at the rate of 100 to 120 strokes per minute. जोर से छाती पे दबाया जाता है, बट बहुत ही स्पेसिफिक टेक्निक है। यहाँ पे टेक्स्ट बुक में मैं नहीं बता पाऊंगा because diagram नहीं है। यूट्यूब पे आप वीडियो देख लो जिसमें लाइव एग्जाम्पल दिया हो कि ये कैसे किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, जाके देखना, अभी नहीं देखना है, बाद में देखना है, ठीक है। यहाँ पे कुछ Collect information है वो आप कलेक्ट कर लेना, इंटरनेट से आपको कलेक्ट करनी है इन्फॉर्मेशन, वो भी आप जाके देख सकते हैं। Okay, misuse of medicine, medicine का मिसयूज मतलब देखो मेडिसिन काम की चीज है, बट काफी टाइम ऐसा होता है कि आप बिना किसी डॉक्टर को पूछे मेडिसिन ले लेते हैं और हो सकता है वो मेडिसिन आपको नहीं लेनी चाहिए थी, तो उसका एक अलग इफेक्ट आपकी बॉडी पे आ सकता है। Sometimes some people take the medicine without prescription of doctor. Doctor ने, डॉक्टर जो पेज पे लिख के देता है ना, आर एक्स, फिर दवाइयां लिखता है, उसको प्रिस्क्रिप्शन बोलते हो पेज को। आपको डॉक्टर ने कोई प्रिस्क्रिप्शन नहीं दिया, फिर भी आप दवाई ले रहे हो।
अगर ओवरडोज हो गया मेडिसिन का, आपने जितनी खानी चाहिए थी उससे और ज्यादा खा ली। पेन किलर का एग्जाम्पल ले लो, लोगों को जब दर्द होता है तो पेन किलर खाते हैं जनरली, कॉम्बीफ्लैम या ऐसी कोई दवा। बट अगर आपने बहुत ज्यादा पेन किलर खा ली तो वो आपके नर्वस सिस्टम को डैमेज कर सकता है, आपके एक्सक्रीटरी सिस्टम को डैमेज कर सकता है, आपके लिवर को डैमेज कर सकता है। Over use of antibiotics, overdose of antibiotics may lead to nausea, stomach ache, पेट दर्द हो सकता है, डिसेंट्री हमने आगे पढ़ा था, रैशेज हो सकते हैं, व्हाइट पैचेस ऑन टंग भी हो सकते हैं। और ये एंटीबायोटिक्स आगे जाके जब आपको जरूरत पड़ी ना तो आपकी बॉडी पे काम भी नहीं करे, ऐसा भी हो सकता है। तो मेडिसिन्स है बहुत सही चीज, लेकिन उससे प्रॉब्लम भी हो सकता है। जैसे नाइफ ले लो यार, चाकू ले लो, चाकू तो बहुत काम की चीज है, सब्जी काटने के लिए यूज हो रही है, कुछ कट करना है तो यूज हो रही है, लेकिन उसका मिसयूज भी तो है, कोई उसे मारने की भी ट्राई कर सकता है ना। तो जरूरी नहीं है हर चीज जो है उसका मिसयूज नहीं हो सकता। वैसे मेडिसिन में भी आपको ट्रीट करती है, आपकी तबीयत ठीक भी करता है, लेकिन सही मेडिसिन सही टाइम पे लिया तो आपको ठीक करेगा, अगर गलत तरीके से लिया, मिसयूज किया तो वो आपको प्रॉब्लम कर सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। थिंक अबाउट इट में दिया है, poor people do not afford the costly medicine. Do not नहीं, कैन नॉट अफोर्ड आना चाहिए कि पुअर पीपल जो है, हमारे इंडिया में बहुत गरीबी है और दवाइयां बहुत महंगी है, तो वो बड़ी महंगी दवाइयां खरीद नहीं सकते। Is there any alternative for this? Which one? Yes, इसका ऑल्टरनेटिव है, इसका ऑल्टरनेटिव है जेनेरिक मेडिसिन। जेनेरिक मतलब ब्रांडेड नहीं। ब्रांडेड का मतलब क्या होता है कि कोई बड़ा ब्रांड उसको बना रहा है। आप इमेजिन कर लो मोबाइल में, मोबाइल में कौन ब्रांड है? बड़े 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 ब्रांड है, एप्पल, फिर सैमसंग, ये सारे ब्रांडेड बड़े बड़े फोन है, बहुत महंगे हैं। लेकिन इसके कंपैरिजन में अगर आप कोई छोटी कंपनी का फोन लो जो बड़ा ब्रांड नहीं है, छोटा सा ब्रांड है, तो वो शायद सस्ता होता है ना, काफी सस्ता होता है। एप्पल तो बहुत महंगा होता है, लेकिन उसी की जगह पे अगर आपने कोई और फोन ले लिया, लेट्स से लावा का ले लिया या आईबॉल का ले लिया, तो वो फोन काफी सस्ता होता है। फोन का ही काम करता है बट सस्ता होता है, ऑब्वियसली थोड़ी डिफरेंस होता है। लेकिन दवाइयों में ब्रांडेड और जेनेरिक में कोई डिफरेंस नहीं है। जो लावा और वो था ना, मैंने बोला वो जेनेरिक हो गया, ठीक है, लेकिन फोन में तो बहुत डिफरेंस है, लेकिन दवाइयों में ब्रांडेड और जेनेरिक मोस्टली कंप्लीटली सेम ही होता है। Generic medicine are also known as general medicine. तो ये पुअर पीपल जो ब्रांडेड मेडिसिन नहीं ले सकते उनको जेनेरिक मेडिसिन लिया जा, लेना चाहिए। गवर्नमेंट ने इसके लिए अलग अलग जगह पे स्टोर्स खोले हैं और मेडिकल स्टोर्स को बोला गया है कि आपको जेनेरिक मेडिसिन भी रखनी है। These are manufactured and distributed without any patent. Patent या पेटेंट उसको जो बोलते हो, पेटेंट मतलब जो कंपनी ने ये दवा डिस्कवर करी, जिन्होंने बनाई, उनको राइट होता है कि वो एक अपने प्राइस पे वो दवा बेचे, ठीक है। वो अभी कुछ दर, कुछ तो मेडिसिन ऐसे हैं जिनका प्राइस दो दो तीन तीन करोड़ है, आज भी उतना ही प्राइस है, उसके कोई जेनेरिक मेडिसिन आते भी नहीं है। आपने ऑनलाइन एड्स आती होगी आपको यूट्यूब या किसी पे तो दिखता होगा कि ये मुझे मेरे बच्चे को वैक्सीन देना है जो दो करोड़ का है, मुझे प्लीज़ थोड़े पैसे दीजिए, और सब लोग बहुत सारे पैसे लोग देते हैं, हज़ारों लोग पैसा देके फिर वो उसको दो करोड़ जमा करके वो लोग वो वैक्सीन ले पाते हैं। बट जस्ट इमेजिन करो दो करोड़ की वैक्सीन, दो करोड़ की दवाई, ऐसा है अभी भी, ठीक है। पहले ऐसा बहुत सारी दवाओं में था, बट अब जेनरिक मेडिसिन आ गए तो काफ़ी दवाएं हमको सस्ते में मिलती है। इस क्योंकि इसमें पैटर्न नहीं होता, जो कंपनी ने डिस्कवर किया उसने बीस तीस साल पहले डिस्कवर किया था, अब कोई भी कंपनी वो दवा बना सकती है। पहले सिर्फ वही कंपनी बनाती थी तो वो कितने भी भाव में बेच सकती है, ठीक है। These medicine are at par, मतलब same quality with branded medicine. Production cost of these medicine is very low due to fewer expenses. Production cost कम है तो हम लोग बेचेंगे भी कम में, ऐसा फंडा है। क्योंकि research as a formula is readily available. जो एक्सपेंस है ना मेन मेडिसिन बनाने में वो रिसर्च में होता है, और वो रिसर्च का पैसा तो ऑलरेडी जो कंपनी ने मेडिसिन बनाया उसने दे दिया है, ठीक है। उसने बीस साल तक ये वाला ड्रग बेच के पैसा भी कमा लिया है। अब बीस साल बाद जब इसके ऊपर जो पैटेंट था जो दूसरे लोगों को ये दवा बनाने से रोकता था वो एक्सपायर हो गया, उस पर कोई पैटेंट नहीं है, तो अब कोई भी कंपनी ये दवा बना सकती है। और जो कंपनी वो दवा बना रही है उसका प्रोडक्शन कॉस्ट काफी कम है। जस्ट इमेजिन करो यार, आप एप्पल का आईफोन घर पे बनाना शुरू कर दोगे, आपको कंपोनेंट्स मिल गए तो काफी सस्ते में बन जाएगा ना, कंपनी तो बहुत पैसा कमा रही है उसमें, लेकिन आप बना नहीं पाओगे, ठीक है। तो जेनरिक मेडिसिन वैसे ही है, ये हो गया पूरा। तो ये इसका आंसर क्या है, जेनेरिक मेडिसिन। आप मुझे कमेंट्स में बताओ कि आपके एरिया में जेनरिक मेडिसिन के लिए कोई मेडिकल स्टोर है कि नहीं। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। अभी नहीं करना है, बाद में करना है, लेकिन देखो और कमेंट्स में मुझे बताओ कि जेनरिक मेडिसिन का आपके यहाँ पे स्टोर कोई है कि नहीं। आजकल क्या होता है कि इसके अलग स्टोर खुलते हैं जहां पे सिर्फ जेनेरिक मेडिसिन मिलते हैं, ठीक है। लाइफस्टाइल एंड डिजीजेस, मतलब आपका रोज का रहन सहन जो है उसके कारण जो डिजीजेस होते हैं उसको बोलते हैं lifestyle. Lifestyle includes the daily routine and the type of food you eat. Nowadays, habits like staying in bed till late morning, late तक सोए रहना, रात को लेट सोने जाना, frequent changes in meal timing, same time पे नहीं खाना, कुछ भी रैंडम टाइम पे भूख लगी खा लिया, नहीं तो एक स्पेसिफिक टाइम पे खाते हैं लोग। Lack of physical exercise, exercise नहीं करना, पूरे दिन कुर्सी पे बैठ के गेम खेलना या फिर वीडियोस देखना। कंजम्पशन ऑफ जंक फूड, कचरा खाना, कचरा माने बाहर का खाना, junk food etcetera have been have increased. Due to this such people are getting sick frequently. इनको बहुत ज्यादा बीमारी हो रही है कंटिन्यूअसली, काफी टाइम हो रही है। पहले ये साल में एक दो बार बीमार होते थे, अब दस बार बीमार हो रहे हैं। The frequency of becoming sick is to be lowered. अगर ये कम करना है फ्रीक्वेंसी, साल में दस के जगह पे आपको सिर्फ एक दो बार बीमार होना है, तो you should follow the right lifestyle. It must include sufficient sleep, time पे सोना, टाइम पे उठना, सात आठ घंटे नौ घंटे दिन में मिनिमम सोना। मेरे ख्याल से तो इनमें से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो वीडियो देख रहे हैं जो दस दस बारह बारह घंटे सोते हैं।
दस दस बारह बारह घंटे नहीं सोना है, बट आठ से नौ घंटे तो आपको सोना ही है। सही खाना खाना है, योगा कर सकते हो तो करो, प्राणायाम करो, फिजिकल एक्सरसाइज करो, ये सबसे बहुत हेल्प होती है, ठीक है। Physical exercise should also be as per one's own capacity. जितना खुद में दम, जितनी खुद की कैपेबिलिटी वैसे है। ऐसा नहीं कि अरे सर ने बोला फिजिकल एक्सरसाइज करेगा कल जाके सौ किलो डंबल उठाएगा मैं, अरे ऐसे नहीं चलता भाई। सौ किलो डंबल उठाओगे हालत खराब हो जाएगी। बट जितनी खुद की कैपेबिलिटी है उतना एक्सरसाइज करना है, वॉक करना है, रन करना है। Pranayama and yogasana should be performed under the expert supervision. देख के लगता है मैं भी कर सकता हूँ, ठीक है, बट इसकी एक पर्टिकुलर ट्रिक होती है, पर्टिकुलर वेज होते हैं, वो एक्सपर्ट से सीखना है, योगा टीचर से, तो आप सही तरीके से उसका फायदा उठा पाओगे। See the videos of pranayama and yogasanas, ठीक है, वीडियो पे आपको काफी कुछ मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं वैक्सीनेशन पे। फिर से ये वाली चीज आपको ऑलरेडी पता है बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस या कोविड नाइनटीन, सब जगह वैक्सीन वैक्सीन चल रहा था, बिना वैक्सीन के आप फ्लाई नहीं कर सक रहे थे, आपको वैक्सीन सर्टिफिकेट दिखाना पड़ रहा था हर जगह पे, तो आपको वैक्सीनेशन का मतलब पता है। वैक्सीनेशन का मतलब क्या है? ये प्रिवेंट करता है इन्फेक्शियस डिजीजेस। आपको अगर आपने वैक्सीन लिया है तो शायद वो बीमारी आपको नहीं होगी, प्रिवेंट हो जाएगी वो बीमारी। Collect the vaccination schedule chart from nearby clinic and study it. कोई भी आप जनरल फिजिशियन डॉक्टर के पास जाते हैं ना, तो उसके वहां पे पोस्टर लगा होता है वैक्सीन का कि आपको क्या एज पे कौन से वैक्सीन लेना है। अगर पोस्टर नहीं लगा है तो आप डॉक्टर से या वहां पे जो कंपाउंडर बैठा है उससे रिक्वेस्ट करो कि मुझे वैक्सीनेशन का स्केड्यूल चार्ट चाहिए, या फिर आपके पर्सनल जो डॉक्टर है उसकी फाइल होगी ना, वो फाइल में भी उसके आगे पीछे कहीं पे वैक्सीनेशन का स्केड्यूल लिखा होगा, ठीक है। आपका कोई छोटा भाई बहन है उसका फाइल होगा, जो उसका पीडियाट्रिशियन होगा, पीडियाट्रिशियन मतलब बच्चों का डॉक्टर, उसके फाइल में लेफ्ट या राइट में कहीं पे देखो होगा, वहां पे वैक्सीनेशन का स्केड्यूल किया, आपको एक साल के हुए तो इतना ये वाला वैक्सीनेशन लेना है, पांच साल पे ये लेना है, दस साल पे ये लेना है, इतनी बार लेना है, ठीक है। तो ये वैक्सीनेशन है। अब आते हैं Do you know पे। Government of India declared the Pradhan Mantri Jan Aushadhi Yojana on 1st July 2015. In this scheme, best quality medicines are made available in at affordable prices. In नहीं, at affordable prices to the citizens. Jan Aushadhi stores are launched for this purpose. काफी स्टोर्स हैं ऐसे, सिर्फ गवर्नमेंट के स्टोर्स नहीं है, प्राइवेट स्टोर्स भी हैं काफी, जहां पे आपको सस्ते दामों में मेडिसिन मिलते हैं। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कब लॉन्च किया था? 2015 में। Indian companies export the generic medicine on large scale. In fact India सबसे लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स में से एक है। अमेरिका में इंडिया के ही मेडिसिन चलते हैं, ऐसा सोच लो, इंडिया में बने हुए हैं। सबसे बड़ी बड़ी फार्मा कंपनीज जो है वो इंडिया में जेनरिक मेडिसिन बनाती है। However, those medicines are sold under brand name with high prices in India. India में उनको हाई प्राइसेस में बेचा जाता है, ठीक है, पैसा कमाओ वाली टेक्निक है। इन अमेरिका मतलब USA, United States of America, 80% medicine used are generic. कोई ब्रांडेड खरीदता नहीं, 80% लोग जेनेरिक मेडिसिन लेते हैं। आपको लगता है अरे अमेरिका तो कितना अमीर देश है, वहां पे तो सब ब्रांडेड मेडिसिन लेते होंगे। इनफैक्ट इंडिया में ज्यादा लोग ब्रांडेड मेडिसिन लेते हैं, जेनरिक नहीं, बिकॉज बहुत बड़ा इसमें करप्शन चल रहा है।
आप जरा इस पे समझेंगे, आपके पेरेंट्स से बात करेंगे तो आपके पेरेंट्स आपको बताएंगे कि काफी लोग बोलेंगे अरे नहीं नहीं जेनरिक नहीं लेना है, जेनरिक में खराबी है। हो सकता है खराबी हो, बट ऐसा नहीं कि सारे जेनरिक मेडिसिन खराब है, ठीक है। Due to this hundreds of billions of money या डॉलर्स इज सेव्ड there. अगर यही चीज इंडिया में भी हो तो लोग अपने पैसे बचा सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे कुछ डेज हैं जो सेलिब्रेट किए जाते हैं। अब आप सोच रहे हैं यार वर्ल्ड हार्ट डे सेलिब्रेट करके क्या फायदा है। बच्चों ये दिन पे ना बहुत सारे एक्टिविटीज फंक्शंस होते हैं जहाँ पे हार्ट डिजीज के बारे में अवेयरनेस रेज की जाती है। अगर आपको अवेयरनेस ही नहीं है तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि डिजीज है किसी को। अवेयरनेस में आपको बताया जाता है कि भाई इसके सिम्टम्स क्या हैं, क्या करना चाहिए ताकि आपको ना हो। वर्ल्ड ब्लड डोनेशन डे पे ब्लड डोनेशन के बारे में बताया जाता है। लोग बहुत सारी ब्लड डोनेशन ड्राइव्स कंडक्ट करते हैं और हजारों ब्लड सैंपल्स कलेक्ट होते हैं, वहां पे ब्लड की बॉटल्स कलेक्ट होती है बिकॉज लोग जाके डोनेट करते हैं। और ये जो लोग बीमार हों, जो लोगों को इंजरी हो, उनको ब्लड काम आता है, ठीक है। तो ये अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए ये सारे डेज मनाए जाते हैं। ऐसा मत सोचो टाइम पास है, क्या फायदा है, ओके। अभी आगे यहाँ पे अंडरस्टैंड द इंपॉर्टेंस, देखो ब्लड डोनेशन का ही दिया। अभी मैंने बोला आपको 1 unit blood donated by a person can fulfil the need of 3 person at a time. 3 लोगों के ब्लड की नीड वो एक यूनिट ब्लड ले सकता है। अगर एक बॉटल आपने डोनेट करी जाके तो आप तो नहीं कर सकते आपकी एज पर, बट आपके पेरेंट्स कर सकते हैं, तो वो 3 लोगों की जान बचा सकता है। For example RBCs, WBCs and platelets. RBCs red blood corpuscles, WBCs white blood corpuscles, white blood corpuscles and platelets होती हैं ब्लड में, ठीक है। इसके डिटेल में नहीं जाते बिकॉज ऑलरेडी लेक्चर काफी बड़ा हो गया। One can save the life of 12 persons by donating the blood for 4 times a year. Generally आप 3 महीने में एक बार ही डोनेट कर सकते हो ब्लड, ठीक है। और वो एक कितने लोगों की जान बचाएगा, कितने लोगों की, देखो तीन, तीन लोगों की। फिर से आपने 3 महीने बाद एक डोनेट किया, 3 महीने बाद एक, 3 महीने बाद एक, ये एक कितने की जान बचाएगा, 3 की, ये भी 3 की, ये भी 3 की, तो टोटल 3 3 3 3 12 लोगों की लाइफ आप बचा सकते हो। तो ब्लड हमेशा डोनेट करना चाहिए। एंड इसी तरह ये पूरा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन यहाँ पे खत्म होता है। थोड़ा लंबा चैप्टर था इसलिए मैंने 2 लेक्चर्स लिए। पहले लेक्चर में मैंने आपको पहले फ्यू पेजेस एक्सप्लेन किया, आज के लेक्चर में मैंने ऑलमोस्ट पूरा चैप्टर खत्म कर दिया। अभी इसके बाद के लेक्चर में मैं ये एक्सरसाइजेस कराऊंगा, ठीक है। हर एक आंसर मैं अच्छे से ढूंढ कर टेक्स्ट बुक में से और कोई एक्सटर्नल सोर्स में से कि उसका आंसर सिंपल बने, उसका आंसर एक सेंस बनाए और आप एग्जाम में लिखे तो आपको अच्छे मार्क्स मिले। तो मैं उसके नोट्स भी बनाऊंगा, एक्सरसाइज का सोल्यूशन आएगा, वो भी आप देख लेना। आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लो यार, आप देखते हो वीडियो लाइक नहीं करते, नीचे लाइक बटन है उस पर हिट कर दो, नीचे उसके सब्सक्राइब बटन है, उसके बाजू में बेल आइकन है, दोनों पे दबा दो, ठीक है। आप सब्सक्राइब कर दोगे तो आपको मेरे चैनल से updates मिलते रहेंगे। अगर बेल आइकन पे क्लिक कर दोगे तो आपको नोटिफिकेशन आएगा जब भी मैं कोई इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करूं, और आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो वहां पे हिट कर दो। मैं Instagram, Telegram, WhatsApp, WhatsApp के भी चैनल है, Telegram के भी चैनल है, नीचे लिंक है देखो डिस्क्रिप्शन में, वहां पे क्लिक करो, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। WhatsApp पे भी आपको updates आते रहेंगे। Instagram पे आप मुझसे सवाल पूछ सकते हो, मैं वहां पे काफी लोगों को जवाब देता हूं। जरूरी नहीं है सब बच्चों को जवाब दूं बिकॉज मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, बट काफी लोगों को आंसर्स वहां पे मिल जाते हैं, तो आप वहां पे मुझे ज्वाइन कर सकते हो।
ठीक है, कमेंट्स में मुझे जरूर बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.